थाना साहनी पुलिस ने छापामारी कर मादक पदार्थ गांजा की तस्करी करने वाले तीन शातिरों के कब्जे से छह सौ पंद्रह किलोग्राम अवैध गांजा और तस्करी में प्रयुक्त मैक्स पिकअप गाड़ी बरामद किया। बता दें कि हाथरस पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में अवैध मादक पदार्थों की बरामदगी और तस्करी के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान के तहत एक मुखबिर की सूचना पाकर लोहर्रा रोड बम्बा पुलिया पर चेकिंग के दौरान पुलिस ने मादक पदार्थ गांजा की तस्करी करते हुए तीन अभियुक्तों को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त, जिनके कब्जे से पुलिस ने छह सौ पंद्रह किलोग्राम अवैध गांजा बरामद किया। तो वहीं आरोपियों से पूछताछ के दौरान उन्होंने बताया कि हम लोग अवैध गांजा को केरल से मंगाते हैं, कमरे किराए पर लेकर माल को उसमें छिपा कर रखते हैं और जनपद हाथरस व आसपास के जनपदों में फुटकर में लोगों को बेचकर लाभ कमाते थे। फिलहाल पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और उचित कार्रवाई कर रही है।
गया है, कितने लोग पकड़े गए, कितना माल है?
देखिए, जनपद हाथरस के थाना सासनी पुलिस द्वारा देर रात छापेमारी की कार्रवाई करते हुए चेकिंग के दौरान तीन अवैध गांजा तस्करों को गिरफ्तार किया गया है, जो एक मैक्स पिकअप गाड़ी में भारी मात्रा में गांजा तस्करी कर रहे थे। इनके कब्जे से कुल छह सौ पंद्रह किलो अवैध गांजा, जिसकी कीमत करीब एक करोड़ रुपए है, पुलिस ने बरामद की है। इन तीनों अभियुक्तों से पूछताछ की गई है, जिनमें इनके द्वारा ये बताया गया है कि ये माल ये केरल से मंगाते थे और किराए पे कमरे लेकर उसमें रखते थे और आसपास के जनपदों में इसको फुटकर में बेचकर लाभ कमाते थे। इन तीनों अभियुक्तों से विस्तृत पूछताछ की जा रही है तथा इन तीनों के विरुद्ध सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करके थाना सासनी पुलिस द्वारा आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है और इनके इस सराहनीय कार्य के लिए मेरे द्वारा थाना सासनी पुलिस की इस टीम को पच्चीस हजार रुपये के नगद पुरस्कार से पुरस्कृत किया जाएगा।
हाथरस से KKD NEWS संवाददाता गौरव पचौरी की रिपोर्ट। थाना सादाबाद पुलिस एवं एस ओ जी टीम की संयुक्त कार्यवाही में पुलिस ने मुठभेड़ के दौरान चार शातिर लुटेरे को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से लूटे हुए दो लाख पांच हजार कैश, घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल व अवैध असलाह कारतूस बरामद किया। बता दें कि हाथरस पुलिस अधीक्षक के निर्देश के अनुसार अपराधियों को धर पकड़ने के लिए चलाए जा रहे अभियान के तहत क्षेत्राधिकारी सादाबाद के कुशल नेतृत्व में और पुलिस एवं एस ओ जी टीम हाथरस की संयुक्त कार्यवाही में बदमाशों से हुई पुलिस मुठभेड़ के दौरान चार शातिर लुटेरों को गिरफ्तार करने में महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त और साथ ही चार अवैध तमंचे, तीन सौ पंद्रह बोर, तीन सौ तीन बोर, छह जिंदा कारतूस, तीन सौ पंद्रह बोर, दो जिंदा कारतूस, तीन सौ तीन बोर, एक खोखा कारतूस, तीन सौ पंद्रह बोर बरामद किए हैं और साथ ही आरोपियों को गिरफ्तार करके उनके खिलाफ उचित कार्रवाई की जा रही है।
सर, कितने लोग पकड़े हैं इस मामले में?
ये देखिए, जनपद हाथरस के थाना सादाबाद पुलिस एवं एस ओ जी टीम की संयुक्त कार्रवाई में पुलिस मुठभेड़ के उपरांत चार शातिर लुटेरों को गिरफ्तार किया गया है, जिनके कब्जे से लूट के दो लाख पांच हजार रुपए नगद, लूट की घटना में प्रयोग किए हुए दो मोटरसाइकिल, एक अपाचे सफेद रंग की तथा एक काले रंग की बुलेट मोटरसाइकिल, इसके अतिरिक्त उन चारों के पास से अवैध तमंचे और भारी मात्रा में खोखा कारतूस भी बरामद हुआ है। आपको अवगत करा दें कि दिनांक अट्ठाईस जून को थाना सादाबाद क्षेत्र के कजरौटी में एक पेट्रोल पंप कर्मी जो बैंक में पैसे जमा कराने जा रहा था, उसके साथ इन बदमाशों द्वारा कैश लूट की घटना को अंजाम दिया गया था, जिसके संबंध में थाना सादाबाद पे सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया था और इसके शीघ्र अनावरण के लिए टीमों का गठन किया गया था। इन टीमों के अथक प्रयास के उपरांत इसमें सफलता मिली है और घटना का अनावरण हुआ है और इन चारों लुटेरों को गिरफ्तार किया गया है। इन चारों लुटेरों के विरुद्ध थाना सादाबाद पुलिस द्वारा आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। पकड़े गए ये अभियुक्त, इनमें से तीन जनपद मथुरा के रहने वाले हैं और एक इसमें जनपद हाथरस के थाना सादाबाद क्षेत्र का है। इन सभी घटनाओं का जो ये मास्टरमाइंड है, पप्पू दर्जी नाम है इसका, और ये थाना बलदेव का प्रचलित हिस्ट्री शीटर है, जिसपे पूर्व में करीब बत्तीस मुकदमे दर्ज है संगीन धाराओं में। इन सभी अपराधियों के विरुद्ध पुलिस द्वारा वैधानिक कार्रवाई की जा रही है तथा मेरे द्वारा इस सराहनीय कार्य करने हेतु जो इसमें टीम लगी थी, इनको पच्चीस हजार रुपए के नगद पुरस्कार से पुरस्कृत किया जाएगा।
हाथरस से KKD news संवाददाता गौरव पचौरी की रिपोर्ट। मध्य प्रदेश आगर मालवा जिले के सुसनेर जनपद की ग्राम पंचायत खेराना में बीते गुरुवार को कोविड उन्नीस का टीकाकरण शिविर लगाया गया। टीकाकरण शिविर का शुभारंभ भाजपा किसान मोर्चा जिला अध्यक्ष लक्ष्मण सिंह कामवल व सरपंच प्रतिनिधि राधेश्याम सूर्यवंशी द्वारा मां सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण कर किया गया, जिसके बाद दोनों के द्वारा शिविर को संबोधित भी किया गया। आपको बता दें कि शिविर में टीकाकरण के प्रति सभी ग्रामीण जनों को जागरूक कर सभी से ज्यादा से ज्यादा टीकाकरण करवाने की अपील की गई। तो वहीं टीकाकरण केंद्र पर टीका लगवाने वालों में उत्साह नजर आया। इस अवसर पर महिलाओं, युवाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और अपना टीकाकरण करवाया। इस अवसर पर पंचायत सचिव नारायण सिंह चौहान, पटवारी रेखा राजोरा, एन एम सीमा गुज्जर, ऑपरेटर राहुल राठौर के साथ कई कार्यकर्ता मौजूद रहे।
बंधुओं, कोरोना अपने बीच में से गया नहीं है, कोरोना अपने बीच में ही है। अगर कोई समझता है कि कोरोना खत्म हो गया तो ये बिल्कुल गलत है, अपने दिमाग से निकाल दें। तीसरी लहर निश्चित आएगी। मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूं कि जिनका भी टीकाकरण नहीं हुआ है, जो भी अपने सगे संबंधित, अपने मित्र, अपने भाई बंधु जो भी बचे हैं, उन सबका टीकाकरण करवाना है। दो गज की दूरी, और मास्क जरूरी और सैनिटाइजर से हाथ धोना और टीकाकरण करवाना, वही जीवन को अपने को बचा सकता है। मैं आप लोगों को विश्वास दिलाना चाहता हूं, जिसका भी टीकाकरण अगर हो गया है, जिसको वैक्सीन लग गई है, तो वो कोरोना से कभी भी नहीं जा सकता। वो निश्चित कोरोना तो हो सकता है पर लेकिन हानि नहीं होगी। बंधुओं, मैं आपके सामने खड़ा हूँ, राधेश्याम जी खड़े हैं, भगवान सिंह जी खड़े हैं, नारायण सिंह जी खड़े हैं, हम सबके दो दो टीके लग चुके हैं। उस बात को आज तीन तीन चार चार माह हो गए हैं। इससे डरने की जरूरत नहीं है। कई तरह के लोग गलत भ्रांतियां फैलाएंगे कि वैक्सीनेशन से नुकसान हो सकता है।
मध्य प्रदेश से KKD news संवाददाता गिरिराज बंजारिया की रिपोर्ट।